Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं और साथ ही साथ ये आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नतापूर्वक अपने कार्यों को कर रहे होंगे और वीडियो भी देख रहे होंगे और वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी कर रहे होंगे। इतनी उम्मीद है मुझे आपसे, क्योंकि मुझे पता है कि आपका जो चैनल है ना मैग्नेट ब्रेन्स, वो आपका फेवरेट बन चुका है और जब जो फेवरेट हो जाता है उसकी तो हम चारों तरफ चर्चा करते हैं, उसको भी बहुत ध्यान से, क्योंकि मुझे पता है कि आपसे जज अच्छा कौन होगा, जो देख रहे हैं, जो समझ रहे हैं, जो परख रहे हैं। तो आपने सही प्रकार से जजमेंट किया है और इसी तरह से आप मैग्नेट ब्रेन्स पर जुड़े हैं। मैं चाहती हूं कि आप सभी जितने भी आपके कॉन्टैक्ट्स हैं, जितने भी आपकी फ्रेंड लिस्ट में शामिल हैं, सबको लिंक शेयर करें ताकि वे भी ऑनलाइन बेस्ट एजुकेशन का लाभ उठा सकें। आपको बता दूं मैं कि मैग्नेट ब्रेन्स है भारत का नंबर वन एकमात्र प्लेटफॉर्म जो देता है कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन एकदम फ्री। जी हाँ, ट्वेंटी, थर्टी, नाइन्टी या इस तरह के परसेंट की हम बात नहीं करते हैं, हंड्रेड परसेंट फ्री है। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप मैग्नेट ब्रेन्स पर एकदम फ्री देख सकते हैं, ताकि आपने जो भी भविष्य में आप जिस भी विषय की तरफ जाएंगे, जिस भी लक्ष्य की तरफ जाएंगे, तो उसका रास्ता पहले से आपका मजबूत हो। यही हमारी सोच है, यही हमारा संकल्प है, यही हमारा भरोसा है और यही एकमात्र उद्देश्य है। क्या कि आप सभी अपने अपने लक्ष्यों की ओर पहुंचें और अपने पैरों पर खड़े होकर एक सभ्य नागरिक, एक सफल नागरिक बन सकें। मात्र इसी उद्देश्य के साथ मैग्नेट ब्रेन्स आप जैसे होनहार स्टूडेंट्स के लिए फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करता है। किसी भी तरह के पेड सब्सक्रिप्शन की बात हम ना कर रहे हैं और ना ही कभी करेंगे। अपने मस्तिष्क में किसी भी तरह के भ्रम या डाउट्स बिल्कुल भी मत पालिएगा। हम सदा आपके लिए फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करते रहेंगे। तो चलते हैं कि इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं। Previous video पार्ट चार, पाठ्य पुस्तक क्षितिज, नाम है पाठ का sawle sapno ki yaad, हम पढ़ चुके हैं। लेखक के परिचय से भी हम वाकिफ हो चुके हैं, मतलब परिचय जान चुके हैं हम कि jabir husain जी का जन्म कब हुआ था, सन उन्नीस सौ पैंतालीस में, ठीक है। उनकी रचनाएं किस तरह की हुआ करती थी वो भी आप जान चुके हैं। सालिम अली पर आधारित ये पाठ sawle sapno ki yaad jabir husain जी द्वारा लिखा गया है, जिसमें उन्होंने एक प्रसिद्ध पक्षी प्रेमी सालिम अली पर व्यक्ति चित्र लिखा है। व्यक्ति चित्र का अर्थ होता है व्यक्ति के बारे में संपूर्ण जानकारी देना, और वो भी हर किसी के बारे में तो लिखा नहीं जाता। जो कुछ अनोखे होते हैं, जो महान की श्रेणी में शामिल हो जाते हैं, उन्हीं की चर्चा होती है। और एक बात बता दूं, यहाँ पर चर्चा से एक मुझे बात याद आई कि जब कभी आपके पीठ पीछे आपकी चर्चा होने लगे तो चिंता मत कीजिएगा, बुरा भी मत मानिएगा कि अच्छा हमारे पीठ पीछे बात कर रहे हैं। अरे भाई, चर्चा उन्हीं की होती है, बात भी उन्हीं की होती है जिनमें कोई बात होती है। <laughs> तो करने दीजिए, करने दीजिए पीठ पीछे आपकी निंदा, अच्छाई, बुराई जो भी है, बस करने दीजिए और आप सिर्फ अपने कार्य को कीजिए।
Previous video में आपने देखा कि सालिम अली ने अपना संपूर्ण जीवन पक्षियों की रक्षा और सुरक्षा में बिता दिया। उनके गले में हमेशा दूरबीन लटकी रहती थी, जिससे वे पक्षियों को जान सकें, देख सकें कि कहीं कोई खतरा तो नहीं है, कोई पक्षी घायल तो नहीं हो गया है, कोई उनको नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा है। पता है ना कब से उनके मन में पक्षी प्रेम की भावना जागी? जब वो बचपन में अपनी एयर गन से खेल रहे थे और गलती से एक गौरैया घायल होकर गिर पड़ी, चिड़िया, और उसी घटना ने उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया। और आज हम उनके जीवन पर आधारित ये पाठ पढ़ रहे हैं। इस वीडियो में हम एनसीईआरटी अभ्यास करने वाले हैं, जो आपकी पाठ्य पुस्तक में पाठ के पीछे प्रश्न दिए हैं, उनकी चर्चा, उनकी समझ, उनका वर्णन, उत्तर सब कुछ जानने वाले हैं। तो मेरे साथ बने रहिएगा शुरू से लेकर अंत तक, ताकि हर एक प्रश्न को आप समझ सकें। अब आप सोच रहे होंगे मैम प्रश्न को समझेंगे। हाँ डियर स्टूडेंट्स, जब हम प्रश्न को समझेंगे ना तभी उत्तर को समझ पाएंगे। जब हमें पता ही नहीं होगा कि प्रश्न में पूछा क्या जा रहा है, उत्तर कैसे लिखेंगे। इसलिए हर एक प्रश्न को भी हम समझेंगे, उसके बाद हम उत्तर पर चलेंगे। चलिए एक बार पुनः आप सभी का Magnet Brains Hindi में स्वागत है और चलते हैं हम पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, किस घटना ने सालिम अली के जीवन की दिशा को बदल दिया? हम्म हम्म ओके, बता रहे हैं आप। जो भी आपके मन में विचार उत्पन्न होना कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। कौन सी घटना थी बचपन वाली? पढ़ते हैं कि एक बार बचपन में सालिम अली की एयरगन से एक गौरैया घायल होकर गिर पड़ी। इस घटना ने सालिम अली के जीवन की दिशा को ही बदल दिया। वे गौरैया की देखभाल, सुरक्षा और खोजबीन में जुट गए। उसके बाद उनकी रुचि पूरे पक्षी संसार की ओर मुड़ गई और वे पक्षी प्रेमी बन गए। ये आप याद रखेंगे कि किस तरह से वे पक्षियों के प्रति प्रेम या प्रकृति के प्रति प्रेम की भावना उनके मन में जागृत हुई। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। लिखा है, सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री, कौन से प्रधानमंत्री के सामने साइलेंट वैली या केरल की साइलेंट वैली के खतरों की बात उठाई थी? चौधरी चरण सिंह, जो भारत के पांचवें छठवें प्रधानमंत्री रहे थे, जो एक किसान थे, ग्रामीण जीवन एकदम जमीन से जुड़े हुए व्यक्ति, उनके पास सालिम अली गए थे। तो सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री के सामने पर्यावरण से संबंधित किन संभावित खतरों की का चित्र खींचा जिससे उनकी आंखें नम हो गईं? किसकी? प्रधानमंत्री, देश का लीडर। जब सालिम अली ने यह बताया कि साइलेंट वैली है जो केरल की, वहां पर रेगिस्तानी जो तूफान आता है उससे वहां के पशु पक्षियों को बहुत खतरा है। इस कदर से जब चौधरी चरण सिंह ने, प्रधानमंत्री ने उनकी बात सुनी तो उनकी आंखें नम हो गईं। और किसी की भी ना आंखें नम यूं ही नहीं होती हैं। जब जिस क्षेत्र से जुड़े होते हैं या जिनको हम हृदय से स्वीकार कर लेते हैं या हमारी जो विचार होते हैं वो मिल जाते हैं, तब जाकर ऐसी भावनाएं उत्पन्न होती हैं। वो जमीन से जुड़े हुए व्यक्ति थे, किसान व्यक्ति थे और वे जानते थे कि पशु पक्षियों का संसार उनका क्या है, वन है, जंगल है, वृक्ष हैं, लताएं हैं, डालियां हैं और मनुष्य किसी ना किसी कारणवश या यूं कहें कि लालच के वशीभूत होकर उनके घरों को उजाड़ रहा है, उनके रहने के स्थान को तहस नहस कर रहा है। क्या होगा इस सृष्टि का? इस तरह से उन्होंने ये रखी। अब उत्तर कैसे लिखेंगे? सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के सामने केरल की साइलेंट वैली संबंधी खतरों की बात उठाई होगी। उस समय केरल पर रेगिस्तानी हवा के झोंकों का खतरा मंडरा रहा था, प्राकृतिक प्रकोप था। अब बहुत से तो हाथ झड़ा लेते हैं, हाथ झड़ाना मतलब ध्यान ही ना देना कि भाई मैं कुछ नहीं कर सकता, वो तो प्रकृति का है हाल, उसमें मैं भला क्या कर सकता हूं। लेकिन वहां का पर्यावरण दूषित हो रहा था। प्रधानमंत्री को वातावरण की सुरक्षा का ध्यान था। पर्यावरण के दूषित होने के खतरे के बारे में सोचकर उनकी आंखें नम हो गईं कि कैसे रहेंगे पशु पक्षी। यदि पर्यावरण दूषित हो गया तो ये तो अपने प्राणों को धीरे धीरे त्यागते जाएंगे, फिर क्या होगा वहां के पशु पक्षियों का, ये सोचकर उनकी आंखें नम हो गईं। चलिए, समझ आया ना? हम्म, ओके। अगला प्रश्न है, लॉरेंस की पत्नी फ्रीडा ने ऐसा क्यों कहा होगा कि मेरी छत पर बैठने वाली गौरैया लॉरेंस के बारे में ढेर सारी बातें <laughs> जानती है? बताइए। डी एच लॉरेंस, एक और नाम आया था Previous Video याद कीजिए। सालिम अली तो मुख्य पात्र हैं ही इस पाठ में, लेकिन एक और नाम आया था जो है डी एच लॉरेंस का। डी एच लॉरेंस भी पक्षी प्रेमी थे। साथ ही साथ जब उनसे पूछा गया, उनकी मृत्यु के बाद उनकी पत्नी से पूछा गया फ्रीडा लॉरेंस से कि आप बताएं साक्षात्कार के दौरान, इंटरव्यू के दौरान, कि क्या आप अपने पति पर कोई लेख लिखना चाहेंगी या बताइए, विचार व्यक्त कीजिए। तो उन्होंने कहा कि मैं क्या बताऊं, मुझसे अधिक तो मेरे छत पर बैठी गौरैया उनके बारे में अधिक बता सकती है। अब इसका तात्पर्य ये नहीं कि वो पत्नी से कोई बात ही शेयर नहीं करते थे, वो पत्नी के साथ नहीं रहते थे, हम्म, बल्कि क्या कारण था कि वे भी अधिक से अधिक पक्षियों के साथ समय बिताया करते थे। उनकी हर एक परेशानी को वे अपनी परेशानी समझते थे, तो पक्षी भी उनको अपना ही समझते थे। जिस तरह से श्री कृष्ण, तभी तो श्री कृष्ण का जिक्र हुआ है। और पाठ का नाम sawle sapno ki yaad, किसी के मन में क्वेश्चन नहीं आया कि पाठ का नाम sawle sapno ki yaad क्यों रखा गया है? सिर्फ सपनों की याद रख देते या सिर्फ याद रख देते या स्मरण रख देते, सावले सपने क्यों?
हाँ, क्योंकि कृष्ण सांवले थे। ठीक है, और बताइए, आप जो कहेंगे वो सही, ऐसा नहीं कुछ भी गलत नहीं है, आप अपने अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं। sawle sapno ki yaad मतलब कृष्ण का जिक्र हुआ, कृष्ण सांवले थे, ठीक है। या फिर कुछ यादें जो थी वो धुंधली सी थी, धुंधली मतलब सांवली सी, एकदम क्रिस्टल क्लियर नहीं, शायद इसलिए यहां पर लेखक ने अपनी यादों को हम सब के समक्ष साझा किया है और रखा है कि sawle sapno ki yaad अर्थात उनके जीवन से जुड़ी वो बातें जो कि सालिम अली पर निर्भर करती थी या सालिम अली उनके मुख्य पात्र रहे थे, साथ ही साथ डी एच लॉरेंस भी। उत्तर कैसे लिखेंगे? लॉरेंस का व्यक्तित्व बिल्कुल साधारण तथा इतना खुला खुला सा था कि उनके बारे में किसी से कुछ छिपा ही नहीं था, खुली किताब की भांति। आपने देखा होगा ना, सुना होगा ना, भाई हम तो खुली किताब की तरह हैं, आप हमसे मिलिए और हमें समझिए, हमारे मन में कोई दुराव छिपाव की भावना नहीं है कि आप हमें कोई ऐसा जाने कि ओहो ये तो मिस्टीरियस है या रहस्यवादी है, नहीं, हम जो हैं सो हैं, जैसे दिखते हैं वैसे ही हैं। इसलिए फ्रीडा कहती हैं कि लॉरेंस के बारे में एक गौरैया भी ढेर सारी बातें बता सकती है, क्योंकि उनका जीवन पक्षियों के प्रति समर्पित भी था और सबके सामने वो खुली किताब की भांति थे। अगला प्रश्न आया है, आशय स्पष्ट कीजिए। आशय स्पष्ट का अर्थ पता है आपको? अर्थ बताना है हमें। और जब भी आशय स्पष्ट गद्य खंड में आ जाए तो पाठ से कोई भी पंक्ति दी जाती है और उसका हमें अर्थ बताना होता है। लिखा है, वो लॉरेंस की तरह नैसर्गिक जिंदगी का प्रतिरूप बन गए। कौन? कौन बताइए? वो लॉरेंस की तरह नैसर्गिक जिंदगी का प्रतिरूप बन गए, अर्थात सालिम अली भी हाँ लॉरेंस की तरह ही अपना जीवन व्यतीत करते करते परमधाम चले गए। देखिए, लॉरेंस का जीवन बहुत सीधा साधा था, प्रकृति के प्रति उनके मन में जिज्ञासा थी। सालिम अली का व्यक्तित्व भी लॉरेंस की तरह सुलझा तथा सरल था। ठीक है, अगला है आशय स्पष्ट में, कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेगा। अर्थात जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु अटल है। और कोई सोचे कि मैं हूं, मैं ही भगवान हूं, मुझे पूजो और मेरी प्रकृति है, मैं सब पर अधिकार जमाना चाहता हूं या जताना चाहता हूं, तो गलत फहमी है उसकी। इस तरह से जीवन नहीं जिया जाता। यहाँ लेखक कहना चाहते हैं कि मृत व्यक्ति को कोई भी जीवित नहीं कर सकता, चाहे कोई भी हकीम, दुआ, दवा कुछ भी नहीं कर सकती। जो मृत हो चुका है वो संसार से जा चुका है। यहाँ रह जाता है तो सिर्फ शेष रह जाती हैं तो उसकी स्मृतियां, उसका व्यवहार, उसका आचरण, उसका चरित्र। इसलिए अपने चरित्र को, अपने व्यवहार को स्वच्छ निर्मल दर्पण की भांति, दर्पण की भांति हमें समझना है और रखना है।
नेक्स्ट है, सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने की वजह अथाह सागर बनकर उभरे थे। अब एक आ जाता है टापू शब्द और एक आ जाता है अथाह और सागर। समझ में आया? टापू क्या होता है? टापू होता है जमीन से उभरा हुआ स्थान जिसका सीमित एरिया होता है, सीमित क्षेत्रफल होता है। मतलब ऐसा नहीं है कि क्या पता कहां से कहां तक टापू, सीमित एरिया। लेकिन सागर, अथाह सागर, जिसका कोई सीमा ना हो, जिसका कोई पता ही नहीं चले कहां से अंत, मतलब कहां से शुरू हुआ, कहां तक अंत होना है, जहां तक दृष्टि जाएगी वहां तक वो दिखाई देगा। तो सालिम अली का जीवन सिर्फ एक टापू की तरह नहीं था जो इतना ही था, उनका जीवन तो अथाह सागर की भांति था। अर्थात उन्होंने अपना संपूर्ण जीवन, लगभग सौ वर्ष जिए थे वो, और संपूर्ण जीवन पक्षियों की रक्षा और सुरक्षा में ही बिताया। और अंतिम समय जब उनकी मृत्यु हुई ना, तो उस समय भी उनके गले में दूरबीन थी जिससे वो देखते थे पक्षियों की रक्षा और उनकी देखभाल के लिए। तो ना केवल वे एक टापू की तरह, ना केवल एक सीमित एरिया में ही पक्षियों की देखरेख करते थे, बल्कि भ्रमण करते हुए संपूर्ण देश में भी उन्होंने इसी तरह का कार्य किया। सालिम अली प्रकृति के खुले संसार में खोज करने के लिए निकले। उन्होंने स्वयं को किसी सीमा में कैद नहीं किया। वे एक टापू की तरह किसी स्थान विशेष या पशु पक्षी विशेष में सीमित नहीं थे। उन्होंने अथाह सागर की तरह प्रकृति में जो जो अनुभव आए उन्हें संजोया। उनका कार्य क्षेत्र बहुत विशाल था, व्यापक था, एकदम ब्रॉड था, वास्ट था कह सकते हैं। सिर्फ सीमित एरिया में ही उन्होंने ये नहीं कहा कि ये मेरा एरिया है, यहाँ के पशु पक्षियों की जिम्मेदारी मेरी, नो। जहां जहां भी दृष्टि फैलाओ, सालिम अली का नाम आप सर्च करेंगे बिल्कुल दिखाई देगा कि हाँ कौन थे। अगला प्रश्न है, इस पाठ के आधार पर लेखक की भाषा शैली की चार विशेषताएं बताइए। किसकी विशेषताएं बतानी है? कंफ्यूज हो जाते हैं अक्सर। लेखक की विशेषताएं बतानी है, सालिम अली की नहीं। लेखक कौन थे? jabir husain जी। तो इस पाठ के आधार पर लेखक की भाषा शैली की चार विशेषताएं निम्नलिखित हैं। सबसे पहली है मिश्रित शब्दावली, अर्थात मिश्रित भाषा। उन्होंने अपनी रचना में सिर्फ और सिर्फ एक ही भाषा का प्रयोग नहीं किया, बल्कि हिंदी, उर्दू, फारसी और भी सभी भाषाओं का मिश्रण करके रचना की, ताकि हम सबको आसानी से समझ आ सके। इस पाठ में उर्दू, तद्भव और संस्कृत शब्दों का सम्मिश्रण है। लेखक ने उर्दू शब्दों का अधिक प्रयोग किया है। उदाहरणतया जिंदगी, परिंदा, खूबसूरत, हुजूम, खामोश, सैलानी, सफर, तमाम, आखिरी, माहौल, खुद। ये रहे इनके किसके? उर्दू के शब्द। अब आती है संस्कृत शब्दों का भी प्रचुरता में उपयोग किया है, जैसे संभव, अंतहीन, पक्षी, वर्ष, इतिहास, वाटिका, विश्राम, संगीतमय, प्रतिरूप। इसीलिए इस आधार पर कह सकते हैं कि लेखक की भाषा मिश्रित शब्दावली है। ठीक है, अगला, jabir husain की शब्दावली गंगा जमुनी है, मतलब <laughs> मिक्स है। उन्होंने संस्कृत उर्दू का इस तरह प्रयोग किया है कि वे सगी बहनें लगती थी। ऐसा लगता था कि गंगा और जमुना जैसे है ना बिल्कुल एक साथ, उसी तरह से उर्दू और संस्कृत जैसे एक ही हों। जैसे अंतहीन सफर, अब अंतहीन एकदम संस्कृत है तो सफर उर्दू है, तो एक ही शब्द लगता है वो अंतहीन सफर, लग ही नहीं रहा है कि इसमें दो भाषाओं का मिश्रण है। प्रकृति की नजर, देखो जरा, प्रकृति संस्कृत है, नजर उर्दू है, दुनिया संगीतमय, जिंदगी का प्रतिरूप, इन सबसे सगी बहनें ही नजर आ रही हैं उर्दू और संस्कृत। कोई समझ में ही नहीं आ रहा कि आखिर ये उर्दू के शब्द हैं या संस्कृत या हिंदी के, है ना। एक शब्द संस्कृत का तो दूसरा उर्दू का है। इस सुंदरता से, इस कुशलता से उन्होंने भाषा का मिश्रण किया। जटिल वाक्यों का प्रयोग। jabir husain की वाक्य रचना बंकिम और जटिल है। वे सरल सीधे वाक्यों का प्रयोग नहीं करते थे। कलात्मकता उनके हर एक वाक्य में है। उदाहरणतया, सुनहरे परिंदों की खूबसूरत पंखों पर सवार सांवले सपनों का एक हुजूम मौत की खामोश वादी की तरफ अग्रसर है। इतने आसानी से भी वो नहीं लिखते थे कि बस उसमें रहस्य छुपा होता था, और इन कारण, इन कारणों से ही उनकी जो प्रसिद्धि है वो अधिक हो पाई कि सब जानने के आखिर इसका अर्थ क्या होगा, सर्च करना है और पूछना है और पढ़ना है, दो बार पढ़ेंगे, तीन बार पढ़ेंगे, आ जाएगा। तो जिससे उनकी प्रसिद्धि और भी बढ़ी, लोकप्रियता भी बढ़ी। नेक्स्ट है अलंकारों का प्रयोग। अलंकारों का प्रयोग भी किया, जबकि गद्य में अलंकार, सोचिए jabir husain अलंकारों की भाषा में लिखते हैं, जैसे उपमा, रूपक उनके प्रिय अलंकार हैं। जैसे उदाहरणतया, अब तो वो उस पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो गए। अब तो वो उस पक्षी की तरह, तरह जो शब्द है वो उपमा अलंकार की ओर संकेत करता है, क्योंकि उपमा अलंकार क्या होता है, जो तुलना करता है। ठीक है, सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने की वजह अथाह सागर बनकर उभरे, ये भी वही है। रोमांच का सोता फूटता महसूस करता, रोमांच का सोता फूटता अर्थात रूपक अलंकार, तो उनकी भाषा में अलंकारों का भी प्रयोग है। भावानुरूप भाषा, जिस तरह का भाव उसी तरह की भाषा, इतने अच्छे से उन्होंने रचना की है कि व्यक्ति पढ़कर ही समझ जाए कि किस तरह का भाव व्यक्ति के मन में जाग रहा है, और पढ़ते पढ़ते जो पाठक है वो भी उसी भाव में चला जाए।
jabir husain भाव के अनुरूप शब्दों और वाक्यों की प्रकृति बदल देते हैं। उदाहरणतः कभी वे छोटे छोटे वाक्य प्रयोग करते हैं, जैसे आज सालेम अली नहीं है, चौधरी साहब भी नहीं है। कभी वे उत्तेजना लाने के लिए प्रश्न शैली का प्रयोग करते हैं और जटिल वाक्य बनाते चलते हैं, जैसे कौन बचा है जो अब सौंधी माटी पर उगी फसलों के बीच एक नए भारत की नींव रखने का संकल्प लेगा। यहां पर प्रश्नात्मक शैली का उन्होंने चित्रण किया कि सब लोग, पाठक जो है, पाठक समझते हो ना, पढ़ने वाला, वो सोचने पर विवश हो जाए कि हाँ सही तो कह रहे हैं लेखक। तो इससे उनकी जो भाषा है उसकी कुशलता का पता चलता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। इस पाठ में लेखक ने सालेम अली के व्यक्तित्व का जो चित्र खींचा है उसे अपने शब्दों में लिखिए। उन्होंने तो अपने अकॉर्डिंग लिख दिया, अब हमें लिखना है कि हम अपने अनुरूप किस तरह से लिखेंगे कि सालेम अली कौन थे, उनके मन में पशु पक्षियों या प्रकृति के प्रति कैसी भावना थी, ये सब। ठीक है, लेखक ने सालेम अली का जो चित्र खींचा है वह इस प्रकार है। सालेम अली प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी होने के साथ साथ प्रकृति प्रेमी भी थे। ठीक है, पक्षी प्रेमी या पक्षी विज्ञानी तो थे ही, साथ ही साथ प्रकृति प्रेमी भी थे। उन्होंने पक्षियों की देखरेख सिर्फ स्वार्थ की भली वशीभूत होकर नहीं की कि मुझे पक्षी अच्छे लगते हैं मैं घर में कैद ही कर लेता हूं, एक रूम ही बना देती हूं पक्षियों का। नहीं, उन्होंने प्रकृति में ही पक्षियों को छोड़ा और प्रकृति में ही उनकी रक्षा और सुरक्षा की जिम्मेदारी अपने कंधों पर ली। एक बार बचपन में उनकी एयरगन से घायल होकर नीले कंठ वाली गौरैया गिरी थी। उनकी हिफाजत और उससे संबंधित जानकारी पाने के लिए उन्होंने जो प्रयास किया, उससे पक्षियों के बारे में उठी जिज्ञासा ने उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया। वे दूर दराज घूम घूम कर पक्षियों के बारे में जानकारी एकत्र करते रहे और उनकी सुरक्षा के लिए चिंतित भी रहे। ये नहीं, और ये भी नहीं कि डींगे मारे या सबको बताएं कि देखो मैं पक्षियों की रक्षा कर रहा हूं, देखो मैं पक्षियों की सुरक्षा कर रहा हूं। नहीं, जो काम के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित रहते हैं उनको अपने बारे में बताने का समय ही नहीं रहता। वो ये नहीं कहते तुम मुझे नहीं जानते मैं कौन हूं। अरे भाई, इसलिए तो नहीं जानते कि आपने कुछ ऐसा काम ही नहीं किया, फिर डींगे मारने से क्या फायदा। और जो होते हैं, जिनमें गुण होते हैं, उनके गुणों की चमक तो चारों ओर सुगंधित पुष्प की तरह अपने आप ही फैल जाती है। इसलिए कभी भी अपने मुख से अपनी प्रशंसा ना करें। ठीक है, आप यदि, हम यदि गुणवान हैं, हमारे अंदर क्वालिटीज हैं, तो वो क्वालिटीज हमारा परिचय सब में दे देंगी। ठीक है, वे दूर दराज घूम घूम कर पक्षियों के बारे में जानकारी एकत्रित करते रहे और उनकी सुरक्षा के लिए चिंतित रहे। वे केरल की साइलेंट वैली को रेगिस्तानी हवा के झोंकों से बचाने के लिए तत्कालीन प्रधानमंत्री, तत्कालीन मतलब वर्तमान, मतलब उसी समय जो उस समय थे, वो दो मतलब उन्नीस सौ छियानवे पंचानवे में संभवतः भारत के छठवें या पांचवें प्रधानमंत्री थे चौधरी चरण सिंह जी। पता कीजिएगा और लिखिएगा, ठीक है। तत्कालीन प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह से भी में मिले और प्रकृति की दुनिया के अथाह सागर बन गए, ना कि एक टापू बल्कि अथाह सागर जिसकी कोई सीमा नहीं होती, अर्थात असीमित, जिनका कार्य क्षेत्र असीमित था। न केवल वे किसी क्षेत्र विषय के आसपास ही रहे कि इन इतने पक्षियों की मैं रक्षा करूंगा, बाकी आप जानो, नहीं, संपूर्ण भारत में भ्रमण करते रहे और हमेशा चिंतित भी रहे। sawle sapno ki yaad शीर्षक की सार्थकता पर टिप्पणी कीजिए। हम्म, बहुत अच्छा प्रश्न है कि पाठ का नाम sawle sapno ki yaad रखा गया है, क्यों रखा गया है? क्या आप इस पाठ के शीर्षक, शीर्षक समझते हैं ना, टाइटल से संतुष्ट हैं या सहमत हैं, या इसके स्थान पर कोई दूसरा टाइटल भी सुझा सकते हैं आप, शीर्षक भी दे सकते हैं। जैसे sawle sapno ki yaad एक रहस्यात्मक शीर्षक है, बिल्कुल रहस्यात्मक है, क्योंकि एकदम से जब कोई भी इस शीर्षक को पढ़ेगा ना, सोचेगा हाँ ये कैसा शीर्षक, sawle sapno ki yaad, कौन से सांवले सपने सांवले होते हैं, सोच में पड़ जाएगा व्यक्ति। इसे पढ़कर पाठक जिज्ञासा से आतुर हो जाता है कि कैसे सपने, किसके सपने, कौन से सपने, ये सपने सांवले क्यों हैं, कौन इन सपनों की याद में आतुर है। बहुत सारे प्रश्न उसके मन में एकदम क्वेश्चन क्वेश्चंस क्वेश्चंस उभर आते हैं। सांवले सपने मनमोहक इच्छाओं के प्रतीक हैं, क्योंकि सांवले श्री कृष्ण सांवले थे लेकिन मन मोह लेते थे सबका। कितने सारे नाम हैं, मनमोहन, नटखट, माखन चोर, मुरलीधर, कन्हैया, कृष्ण, गोपाल, केशव, अनेकों नाम हैं उनके। और रंग कैसा दिखाया गया है जो भी हम देखते आ रहे हैं चित्रों में या कभी नाटक या जो सीरियल्स हैं, सांवले, मनमोहन, ठीक है। ये सपने प्रसिद्ध पक्षी प्रेमी सालिम अली से संबंधित हैं। सालिम अली जीवन भर सुनहरे पक्षियों की दुनिया में खोए रहे, वे उनकी सुरक्षा और खोज के सपनों में ही खोए रहे। ये सपने हर किसी को नहीं आते, हर कोई पक्षी प्रेम में इतना नहीं डूब सकता। पक्षी प्रेम की तो छोड़िए, आपस में घर में यदि जितने सदस्य हैं वो भी एक दूसरे से प्रेम पूर्वक बात तक नहीं करते हैं आजकल। इसका मतलब ये नहीं कि सब में युद्ध चल रहा है या शीत युद्ध है, बल्कि यूं कहें समय नहीं है भाई, सब अपने अपने हाथों में अपना टैब या जो भी मोबाइल्स है या अपना सिस्टम है सब लेकर बैठे हैं, क्योंकि सब व्यस्तता में लीन है। लेकिन कुछ समय अपनों के लिए अवश्य निकालें और प्रेम भरी बातें अवश्य करें, ठीक है। चलिए, इसलिए आज जब सालिम अली नहीं रहे तो लेखक को उन सांवले सपनों की याद आती है जो सालिम अली की आंखों में बसते थे। यह शीर्षक सार्थक तो है किंतु गहरा रहस्यात्मक भी है, एकदम मिस्टीरियस है कि आखिर क्या चंदन की तरह घिस घिस कर इसके अर्थ तथा प्रभाव तक पहुंचा जा सकता है। यूं ही चंदन को हम ऐसे ही नहीं कि जरा सा किया और उसमें खुशबू या उसको हम प्रयोग में ला सकते हैं, आराम से सॉफ्टली तरीके से उसको घिसेंगे तब जाकर उसका हम प्रयोग कर पाएंगे। ठीक उसी तरह से गहनतम अध्ययन के बाद ही हम इस शीर्षक की सार्थकता को भली भांति समझ सकते हैं। क्लियर?
अगला प्रश्न है, प्रस्तुत पाठ सालिम अली की पर्यावरण के प्रति चिंता को भी व्यक्त करता है। पर्यावरण को बचाने के लिए आप कैसे योगदान दे सकते हैं, बताइए। क्या आप पर्यावरण को बचाना चाहते हैं? सबसे पहला प्रश्न तो ये, बताइए हाँ या ना। हाँ, क्योंकि पर्यावरण सुरक्षित है तो हम सुरक्षित हैं। पर्यावरण की रक्षा करेंगे तो मान लीजिए हम स्वयं की रक्षा कर रहे हैं, क्योंकि पर्यावरण और मनुष्य एक दूसरे पर अन्योन्याश्रित हैं या इंटरडिपेंडेंट हैं। ना तो पर्यावरण अलग अपने आप में रह सकता है, ना ही मनुष्य कहेगा मुझे नहीं जरूरत पेड़ पौधों की। Is it possible? No. ठीक है, तो प्रकृति जो है वो सबकी है, हर एक जीव जंतु, हर एक प्राणी का प्रकृति पर उतना ही अधिकार है। परंतु मनुष्य क्या पता क्या सोचता है, उसके पास बल है, बुद्धि है, विद्या है, बहुत अच्छा शरीर है, वाक की चतुराई है, वाणी है, इसी के आधार पर उसको लगता है कि ये संपूर्ण सृष्टि मेरी है, मैं ही इसका विधाता हूं और मैं ही इसका उपभोग करूंगा। परंतु ऐसा नहीं है, हर एक जीव जंतु का उतना ही अधिकार है। हमें अपने एरिया में सीमित रहना चाहिए, उनको उनके एरिया में सुरक्षित रहना चाहिए, ठीक है, रखना चाहिए। sawle sapno ki yaad सालिम अली ने पर्यावरण के प्रति अपनी चिंता प्रकट की है। उन्होंने केरल की साइलेंट वादी को रेगिस्तानी हवा के झोंकों से बचाने के लिए तत्कालीन प्रधानमंत्री से मुलाकात की और उसे बचाने का अनुरोध भी किया। इसी तरह अपने पर्यावरण को बचाने के लिए हम भी विभिन्न रूपों में अपना योगदान दे सकते हैं। बताइए कैसे? हम्म, प्लांटेशन करके और जो वृक्ष हैं उनकी कटाई रोककर, और हम्म जो भी पशु पक्षी हैं जंगल में निवास करते हैं उनको उन्हीं के हाल पर वहीं छोड़कर, ना कि हमें अच्छे लग रहा है तो हम अपने घरों में रखेंगे, ठीक है, इस तरह से नहीं। अपने आसपास पड़ी खाली भूमि पर अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाकर, पेड़ पौधों को कटने से बचाने के लिए लोगों में जागरूकता उत्पन्न करके, अवेयरनेस लाकर, लोगों को पेड़ पौधों की महत्ता बताकर कि पेड़ पौधे क्या है, सब जानते हैं कि हाँ हमें ऑक्सीजन प्राप्त होती है, लेकिन फिर भी हम तो काटेंगे क्योंकि हमें सामान चाहिए, है ना, हमें फर्नीचर चाहिए, बहुत कुछ चाहिए, क्योंकि हमें ये जमीन ही चाहिए, क्योंकि हमें यहाँ अपना होटल बनाना है या किसी भी फैक्ट्री का निर्माण करना है। हम्म, और फिर हवा भी पैसों में, जो कि आज भी होने लगी है, ऑक्सीजन सिलेंडर्स पता ही होगा आपको। अब है हम जल स्रोतों को ना दूषित करें और ना लोगों को दूषित करने दें। यदि जल पूरी तरह से, जैसे यमुना के पानी को काला पानी कहने जाने लगा है, क्योंकि यमुना नदी को पूरी तरह से प्रदूषित कर दिया है। ना केवल पशु पक्षी ही उसमें मृत पशु पक्षियों को डाला जाता है, बल्कि मनुष्य की जो मृत शरीर है वो भी उसमें बहा दिया जाता है। साथ ही साथ फैक्ट्रीज या जो भी हैं उनसे जो गंदे पानी की नालियां हैं वो भी उससे जोड़ दी गई हैं। इसी तरह से ऐसा ही चलता गया तो पीने को स्वच्छ जल भी नहीं बच पाएगा। फिर क्या करेंगे? हम्म, सोचना है, विचारना है और समाज में हर एक जन जन में जागृति उत्पन्न करना है। आपको करना है ये, क्योंकि भावी नागरिक आप हैं। हम भी करेंगे, आप ये मत सोचना कि मैम हम हम ही करेंगे क्या, अरे हम भी हैं ना, हम भी कर रहे हैं और करते रहेंगे। हमारा साथ हमेशा आपके साथ है, ठीक है, हमेशा रहेगा आपके साथ। आप बस एक कदम तो बढ़ाइए स्वच्छता की ओर। किस तरह से जब कहते हैं ना, जब कोई भी भीड़ से चढ़कर आगे बढ़कर एक कदम उठाता है तो लोग अपने आप उसका साथ देने लगते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से हमें हर एक के साथ कंधे से कंधा मिलाकर प्रकृति की रक्षा और सुरक्षा करनी होगी, तब कहीं जाकर इन फ्यूचर या आगे आने वाली जो जनरेशन है वो प्राकृतिक संपदा का लाभ उठा सकेगी या उसका उपयोग कर सकेगी। बस हमें दोहन को रोकना होगा, अपने लालचों को बिल्कुल उनको हटाना होगा। आवश्यकता ठीक है, लेकिन लालच को उत्पन्न होने नहीं देना होगा। फैक्ट्रियों से निकले अपशिष्ट पदार्थों एवं विषैले जल को जल स्रोतों में ना मिलने दें। प्लास्टिक से बनी वस्तुओं का प्रयोग कम से कम करें, लेकिन कितनी बार सरकार हमें चेतावनी देती है, कितनी बार हमें किस तरह के लिखित में दे दिया, होर्डिंग्स लगवा दिए कि प्लास्टिक का उपयोग ना करें, लेकिन हो जाता है, क्या करें, कहीं भी कुछ जाते हैं पॉलीथीन तो मिलती है। अब उस पॉलीथीन से क्या होता है ये आपसे बेहतर कौन जानता है। आपने पढ़ा है ना साइंस में कि पॉलीथीन या प्लास्टिक कभी भी नष्ट होता ही नहीं है, वो उतनी जमीन को, उतनी मिट्टी को बर्बाद कर देता है। फिर उसकी जो उर्वरकता रहती है, है ना, फर्टिलिटी रहती है, वो नष्ट हो जाती है और वो जमीन किसी काम की नहीं रहती है। इसलिए प्लास्टिक का यूज करने से मना करना है। इधर उधर कूड़ा करकट ना फेंकें तथा ऐसा करने से दूसरों को भी मना करना है। विभिन्न रूपों में बार बार प्रयोग की जा सकने वाली वस्तुओं का प्रयोग करें, अर्थात रिसाइकल, रीयूज, ठीक है। ऐसा नहीं एक बार हमने, हम तो हमारे पास पैसे है ना, यूज कर दिया, फेंक दिया। <laughs> अरे यदि उसको हम सेपरेट, सरकार द्वारा भी कई अभियान चलाए जा रहे हैं ना, गीला कचरा, सूखा कचरा, हरा कलर, नीला कलर, पीला कलर, कि इस तरह से यदि हम सेपरेशन के साथ कचरे को इकट्ठा करेंगे तो जो रीयूज हो सकती है, जो रिसाइकिल हो सकती है, उन वस्तुओं का पुनः यूज कर लेते हैं, जिससे कचरा भी कम होगा और हम अधिक से अधिक जो दोहन करते हैं ना, उससे भी रोका जा सकता है। इस प्रकार से बुद्धिमानी के साथ हम ये कार्य कर सकते हैं। आशा करती हूं आपको बहुत अच्छे से ये सब समझ में आया है और आप हर एक प्रश्न और उसके उत्तर को भलीभांति समझ गए हैं। इसी तरह से मैग्नेट ब्रेन्स पर बने रहिए, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स है भारत का नंबर वन एकमात्र प्लेटफॉर्म जो देता है कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की online school education free. Dear students, हमें, हम जो है ना एक उद्देश्य लेकर आए हैं, क्या? कि आप सभी, आप जैसे होनहार स्टूडेंट्स के लिए free best online education provide करना, जिसमें कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की स्कूली शिक्षा है और साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के भी वीडियोस हैं जो बेस्ट फैकल्टीज द्वारा तैयार किए गए हैं। और बेस्ट मैंने क्यों कहा? क्योंकि ये आपने कहा, आपने हमें फीडबैक दिया, उसी के आधार पर हम इस तरह से अपना कार्य कर रहे हैं और हमेशा करते जाएंगे। किसी भी तरह के पेड सब्सक्रिप्शन की हम बात नहीं करेंगे, हमेशा फ्री ऑनलाइन एजुकेशन आपको दी जाएगी। प्रतियोगी परीक्षाओं में शामिल है NTSE, olympiad, IIT, JEE, UPSC, JIIB, CAIB, RRB, बहुत सभी परीक्षाओं के वीडियोस आप देख सकते हैं। और हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में आप अपने विषय के वीडियोस देख सकते हैं, जैसे गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान। जैसे मैं बात करूं अपनी हिंदी, तो आप किस तरह से जाइएगा, गूगल पर या क्रोम पर आप टाइप करें Magnet Brains Hindi, क्लिक कीजिए, हिंदी वीडियो देखना है तो जब आपने क्लिक किया तो प्लेलिस्ट पर आप जाएंगे जिसमें हिंदी से संबंधित संपूर्ण जानकारी डिटेल्ड वेल ऑर्गेनाइज तरीके से दी है कि आपको क्या देखना है। क्या आप एनसीईआरटी या सीबीएसई पर आधारित पाठ्यक्रम देखना चाहते हैं, क्लिक कर देंगे, पाठ्यक्रम का वीडियो आ जाएगा। यदि आपको एनसीईआरटी सॉल्यूशंस का वीडियो देखना है वो भी आ जाएगा। विषय का संपूर्ण विवरण देखना है वो उसका वीडियो आ जाएगा। जिस भी टॉपिक पर, जैसे बहुविकल्पीय प्रश्न है, वन शॉट रिवीजन है, जो भी आप आ, क्लिक करेंगे उसका वीडियो आपके सामने आ जाएगा और वो वीडियो रहेगा बेस्ट, जिससे आपको समझ में आएगा ही। और जब समझ में आएगा तो आप लाइक भी करेंगे, लाइक करके सब्सक्राइब करेंगे ताकि आपको समय रहते सही और अच्छे और आवश्यक और अनिवार्य वीडियोस की जानकारी प्राप्त हो सके और आप उसका लाभ उठा सकें। ठीक है, साथ ही साथ शेयर करना नहीं भूलना है, क्योंकि आपके फ्रेंड्स हैं, आपके जितने भी परिचित हैं, वो इस आ, हमारे साथ जुड़ेंगे तो आपका और हमारा जो बॉन्ड है वो और मजबूत होता जाएगा। इसी मजबूती के साथ मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, bye bye, thank you so much.